प्यारे बच्चे नमस्कार, फिर से आपका स्वागत करते हैं एक नए वीडियो में जो जिसका नाम है cdp SHORTS। पिछली मैं दो चार दिनों से cdp SHORTS की वीडियोस बराबर बनाता जा रहा हूं और आप लोग उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद करते जा रहे हैं। प्यारे बच्चे, इस चैनल से जुड़ने का आपको सबसे बड़ा एक फ़ायदा यह मिलेगा कि जैसे जैसे समय बदलेगा हम वैरायटी जो क्वेश्चंस की है वो प्रॉपर इंक्रीज करते जाएंगे, बदलते जाएंगे और आपको आपकी परीक्षा तक ले जाने का जो जिम्मेदारी है वो हमारी है। बशर्ते आपकी इतनी जिम्मेदारी है कि आप क्या करेंगे, अपने छोर से इसको पढ़ते रहेंगे, समझते रहेंगे, पसंद करते रहेंगे और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करते रहेंगे। अगर ये काम आपने किया तो हम आपसे वादा करते हैं कि जब आप किसी भी टीचिंग से संबंधित परीक्षा पर जब आप बैठेंगे तो आपको शत प्रतिशत प्रश्न जो है वो समझ में आएंगे, दिखेंगे। आप देख करके ही समझ जाओगे कि ये प्रश्न तो हमने पढ़ा हुआ है। तो इसलिए प्यारे बच्चे, आप वीडियो को शुरू होने के पहले ही, वैसे तो हम इसको अपलोडेड फॉर्म में डालने वाले हैं ताकि आप लोग पूरा वीडियो शुरू से देखें और अपने दोस्तों को रिकमेंड भी करें और शेयर भी करें उनके साथ में, ताकि आपको तो फ़ायदा हो ही, साथ में हमको ये फ़ायदा होता है कि ये जब हमारे पास में बहुत ज़्यादा व्यू आते हैं, बहुत ज़्यादा बच्चे आते हैं, कमेंट आते हैं, तो हम हील हो जाते हैं, यानी हम आनंदित हो जाते हैं और हम ज़्यादा से ज़्यादा काम करने के लिए उत्साहित हो जाते हैं। अदरवाइज़ हमको भी आलस कभी-कभी आता है। तो इसलिए आप अपने छोर से काम करिए, मैं अपने छोर से करता हूँ। मैं हर हफ्ते आपको हो सकता है पाँच SHORTS, छः SHORTS, दस दस भी, जैसा ही क्वालिटी बढ़ती है वैसे हम कराते जाते हैं, ठीक है। और इन्हीं से आपका प्रश्न पत्र जो है, जो आपका पेपर है, वो आपका याद करिएगा पचास परसेंट पेपर इन्हीं से आएगा जो SHORTS हम आपको पढ़ा रहे हैं। चलिए बिना देरी करे शुरू करते हैं। आप सामने लिखा हुआ देख रहे हैं कि इसमें लिखा हुआ है सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया था। पिछली बार मैंने आपको पढ़ाया थॉर्नडाइक की का जो बाहुल्य रहा है पिछली बार, ऐसे ही हम कुछ आपको करवाने वाले हैं। तो आप देख रहे हैं कि सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया, तो याद रखिएगा इसको दिया है बी एफ स्किनर साहब ने। किसने दिया है? बी एफ स्किनर साहब ने जो है वो बताया है किसका सिद्धांत दिया, सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत। नीचे लिखा हुआ है संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत किसने दिया है, तो ये तो हो गया। अब देखना संबंध प्रत्यावर्तन मानी संबंध को पलटवार करना है। अगर संबंधवाद का सिद्धांत होता तो आप क्या कहते हैं, आप कहते हैं थॉर्नडाइक, ले, लेकिन लिखा हुआ है संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, तो आप इसमें लिखेंगे पावलोव साहब। कौन है? और याद रखिएगा पावलोव वही व्यक्ति है, पावलोव वही व्यक्ति है, पूरी ऑल, ऑल ओवर ये, ये समझो कि पूरी की पूरी मनोविज्ञान में या पूरी की पूरी साइकोलॉजी में एक पहला ऐसा व्यक्ति है और इकलौता ऐसा व्यक्ति है जिसे उन्नीस सौ चार में नोबेल प्राइज़ से नवाजा गया था। याद रखिएगा इनका नाम, और ये कहाँ के हैं, तो एक रूस के मनोवैज्ञानिक हैं जिनको कहाँ पर मिला था, तो आप कहेंगे कुत्ते के कुत्ते का स्लाइवा यानी लार पर ये अध्ययन कर रहे थे और उन्हें उसी पर इनको 1904 में नोबेल प्राइज़ मिला था। ये रूस के निवासी हैं। कुत्ते के ऊपर प्रयोग, थॉर्नडाइक किसके ऊपर प्रयोग, प्रयोग कर रहे थे? बिल्ली के ऊपर। पावलोव सॉरी ये हाँ कुत्ते के ऊपर प्रयोग कर रहे थे। और स्किनर किसके ऊपर प्रयोग कर रहे थे? तो याद रखिएगा ये चूहे के ऊपर प्रयोग करने के लिए जाने जाते हैं। तो ये भी पूछा जाता है कि थॉर्नडाइक ने किसके ऊपर प्रयोग किया? कुत्ते के ऊपर, सॉरी बिल्ली के ऊपर। पावलोव ने कुत्ते के ऊपर। तो स्किनर ने किसके साथ किया? तो आप कहेंगे इन्होंने चूहे के ऊपर प्रयोग किया था। ठीक है बात। आगे देखो लिखा है शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, ये भी सिद्धांत किसी और का नहीं बल्कि हमारे पावलोव साहब का है। किसका है? तो आप कहेंगे पावलोव साहब का है। आगे लिखा हुआ है प्रतिस्थापक का सिद्धांत, या इसी को कह देते हैं प्रतिस्थापन का सिद्धांत। दोनों में से कोई भी कहे, कुछ और नहीं बल्कि पावलोव साहब का ही ये सिद्धांत भी है। कौन सा? प्रतिस्थापक का सिद्धांत या प्रतिस्थापन का सिद्धांत, यह भी पावलोव ने देखिए लिखा है प्रत्यावर्तन, तो प्रत्यावर्तन से ही याद रखो प्रतिस्थापक या प्रतिस्थापन का सिद्धांत याद रखेंगे। आप कहेंगे बिल्कुल हाँ। फिर लिखा प्रबलन या पुनर्बलन, हमने कहा था बल किसके पास होता है? तो आपने कहा था बल सरजी होता है हल चलाने वाले बैल के पास में। बल किसके पास में? बैल के पास में हल चलाने वाले, तो हल, तो याद रखिएगा ये जो हल साहब हैं जिनका पूरा नाम क्या है, तो आप कहेंगे सर जी इनका पूरा नाम है सी एल हल। क्या नाम है? सी एल हल, जिनका की पूरा नाम याद रखिएगा। हल साहब बहुत इंपॉर्टेंट क्यों है? तो जब भी कभी प्रबलन आ जाए, पुनर्बलन आ जाए, बल से संबंधित कोई बात आ जाए तो याद रखिएगा हल हैं। हालांकि जो, जो पुनर्बलन चीज़ों का जो प्रयोग है स्किनर ने किया है और पावलोव ने भी कहीं कहीं किया है, लेकिन इसका जो सिद्धांत दिया था वो हमारे हल साहब ने दिया था। फिर लिखा है व्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत, यानी जो व्यवहार है वो व्यवस्थित कब होता है? तो याद रखिए जब पुनर्बलन सही से दिया जाता है। हल साहब कहते हैं जब पुनर्बलन सही से दिया जाता है तो जो व्यवहार होता है ना व्यवस्थित हो जाता है। तो याद रखिए ये क्या है, तो इसके भी प्रतिपादक हैं हमारे सी एल हल साहब हैं। कौन है? सी एल हल हैं। पूछा जाए सबलीकरण, हमने कहा था जहां भी बल आ जाए वहां पर आपको याद रखना है कौन है, तो आप कहेंगे वहां पर हल साहब हैं। तो सबलीकरण आ गया तो यहाँ भी आप क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे सी एल हल। यानी हल जो है इनका संबंध काहे से है, तो आप कहेंगे इनका संबंध बल से है। भाई जो, जो बैल होता है, जो बल होता है, बल किसके पास होता है, तो आप कहेंगे बल होता है सर जी बैल के पास में। और बैल कौन है, तो आप कहेंगे सर जी हल साहब हैं। ऐसे बैल थे नहीं, ऐसा आपको पढ़ने के लिए समझने के लिए ऐसा बता दिया जाता है, तो इनको बैल नहीं कहना, याद रखना है, ठीक है। फिर लिखा है व्यवहारवाद का सिद्धांत। देखो एक हमारे मनोवैज्ञानिक हुए हैं वाटसन साहब, याद रखना वाटसन जो नाम है ये मनोविज्ञान का बहुत अच्छा नाम है। इन्होंने ही कहा था कि आप मुझे एक दर्जन बच्चे दे दो, आप जो कहोगे मैं उन्हें वो बना दूंगा, आप अगर चाहेंगे तो मैं उन्हें चोर बना दूं, डाकू बना दूं, डॉक्टर बना दूं, सिपाही बना दूं, आप जैसा कहें मैं वैसा बना सकता हूं। माने अगर व्यवहारवाद का मतलब है बच्चों को जैसा माहौल दिया जाएगा, जैसा उनका एनवायरनमेंट रहेगा, जैसा उनका व्यवहार रहेगा या जैसा उनके साथ में व्यवहार किया जाएगा, बच्चे उसी प्रकार से बनते हैं, उसी प्रकार से उनका चरित्र निर्माण होता है। ऐसा मानते थे हमारे कौन, वाटसन साहब, जिन्होंने व्यवहारवाद का सिद्धांत दिया है। अगर पूछा जाए बुद्धि इकाई, क्या पूछा जाए, अगर कहा जाए बुद्धि इकाई का सिद्धांत किसने दिया, तो याद रखना यह सिद्धांत स्टर्न, स्टर्न एवं जॉनसन, स्टर्न एवं जॉनसन ने मिलकर के दिया है, किसी एक लोगों ने यह सिद्धांत नहीं दिया है, स्टर्न एवं जॉनसन ने मिलकर दिया है बुद्धि इकाई का सिद्धांत। तो अगर पूछा जाए फिर बताओ भैया प्रतिकारक सिद्धांत किसने दिया है, तो आप कहेंगे जो प्रतिकारक सिद्धांत है ये किसी और ने नहीं बल्कि आरवी, आरवी कैटल साहब का है। किसने दिया है, तो आप कहेंगे दिया है आरवी केटल। किसने दिया है, तो आरवी कैटल। ये देखो जो क्वेश्चन आपके सामने लिखे हुए हैं, आपको सर्वप्रथम याद क्या करना है, तो याद रखना आपसे अगर पूछ लिया जाए कभी कि बताइए एक मात्र ऐसा मनोवैज्ञानिक कौन है जिसको 1904 में नोबेल पुरस्कार, मात्र इकलौता, यानी दूसरा कोई ऐसा मनोवैज्ञानिक नहीं है जिसको नोबेल प्राइज प्राप्त हुआ हो। वैसे ये जीव विज्ञानी थे, ये कुत्ते की सलाइवा के ऊपर एक प्रयोग कर रहे थे और उसी प्रयोग को करते करते ये हमारे मनोविज्ञान में आ गए थे और मनोविज्ञान में एक बहुत बड़ा क्या दे दिया, एक सिद्धांत दे दिया जिसको शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत या कहते हैं संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत कहते हैं। इनका सिद्धांत क्या था, मैं आपको अभी हमने आगे हालांकि पढ़ाया भी है, या मैं आपको आगे वाले वीडियो में पढ़ाऊंगा कि ये कुत्ता और घंटी और खाना ऐसा संबंध नहीं होता है। घंटी बजाई, कुत्ता आया, खाना दे दिया, कुत्ते ने लार दे दी, ऐसी बात है। तो वो सारी बातें इस सिद्धांत के अंतर्गत प्यारे बच्चे की जाती हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलो तो यहाँ तक समझ गए बात। तो एक सिद्धांत और आप समझ लें, स्क्रीनशॉट करें फटाक से, फिर हम आगे की बात करते हैं। तो आपने स्क्रीनशॉट कर लिया होगा मेरे हिसाब से, मुझे ऐसा विश्वास है या मुझे ऐसा लगता है। तो अगर हम आगे की बात करना शुरू करें तो एक देखो आता है सिद्धांत हमारा आता है, मैं 10 से बारह बारह पंद्रह बारह पंद्रह बारह तेरह ऐसे करके सिद्धांत हर एक वीडियो में आपके होते जाएंगे और जैसे जैसे वीडियो बढ़ते जाएंगे आप उतने ही उसमें गुना करते जाइएगा, समझ गए। तो एक है युग्म तुलनात्मक, देखो एक है खंड समूह, क्या है, तो एक हमारा आता है ग्यारह नंबर में, पेन चेंज कर लेते हैं, उसको कहा जाता है समूह खंड बुद्धि का सिद्धांत। क्या कहते हैं, और बहुत ही ये महत्वपूर्ण है, समूह खंड बुद्धि का सिद्धांत। एक तो ये आ जाता है प्यारे बच्चे, और दूसरा एक और आ जाता है जो कि बारह नंबर है, जिसको कहा जाता है युग्म तुलनात्मक। क्या कहा जाता है, युग्म तुलनात्मक, युग्म तुलनात्मक क्या कहते हैं, युग्म तुलनात्मक निर्णय विधि के प्रतिपादक कौन है? निर्णय विधि या सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो आप दोनों को बहुत ही अच्छी तरीके याद रखेंगे। दोनों का प्रतिपादक एक ही व्यक्ति है जिसका नाम है थर्स्टन। क्या नाम है? थर्स्टन साहब। इसने याद रखिएगा, जो थर्स्टन साहब हैं इन्होंने क्या किया है, जो हमारी बुद्धि है, जो हमारे बुद्धि के सिद्धांत है प्यारे बच्चे याद रखेगा, इन्होंने बहुत ही अभूतपूर्व योगदान दिया है। थर्स्टन साहब ने ही सर्वप्रथम जब बुद्धि परीक्षण बनाए गए तो इन्होंने भी अपनी बहुत ही महती भूमिका निभाने का काम किया था। और याद रखिएगा, इनके और बिने आदि के प्रयासों से ही हमारे जो बुद्धि सिद्धांत हुए, जो हमारी मेंटल एज हुई, जो हमारी फिजिकल एज हुई, जो हमारा आईक्यू हुआ, इनके ही प्रयास से हम आज उसको माप पाते हैं, बच्चे को पता कर पाते हैं कि ये किस बुद्धि लब्धि का बच्चा है। तो याद रखिएगा, इन्होंने इस थ्योरी को दिया था। तो युग्म, देखो लिखा है, युग्म तुलनात्मक निर्णय विधि या सिद्धांत के प्रतिपादक थर्स्टन है। और समूह कारक, इन्होंने कहा था कि बच्चे की जो बुद्धि होती है वो समूह में होती है। सात या आठ प्रकार की बुद्धि का जिक्र इन्होंने थर्स्टन साहब ने किया था। ठीक है, तो आज का वीडियो हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। आप अपने एंड से अपना प्रयास करते रहिए, मैं अपने एंड से कर रहा हूँ। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए ताकि ये चैनल आपके लिए या हम आपके लिए बहुत ज़्यादा काम कर पाएँ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। इसको स्क्रीनशॉट ज़रूर कर लीजिएगा।